बिहार के सुशासन राज की यह घटना शर्मसार करने वाली है। कानून के राज में पहले एक ड्राइवर को गुंडों ने अगवा कर उसकी पत्नी के साथ दुष्कर्म करने की घटना को अंजाम दिया है। इस घटना के बाद भागलपुर दहल गया और नाकाम भागलपुर की पुलिस आरोपी को अभी तक गिरफ्तार नहीं कर पाई है। घटना बीती रात की भागलपुर के विश्वविद्यालय थाने की है, जहां गुंडों ने शराब पीने के लिए पहले ड्राइवर से मारपीट किया और जब ड्राइवर गुंडों की डर से भाग गया तो गुंडे उसके घर जाकर उसकी पत्नी को धमकाकर उसके साथ दुष्कर्म की घटना को अंजाम दे दिए। घटना के बाद रोती बिलखती महिला को स्थानीय लोगों ने कपड़ा पहनाया और सड़क पर हंगामा करने लगे। हंगामा की सूचना पर पहुंची पुलिस गुंडों को गिरफ्तार करने की बजाय लोगों को धमकाने लगी। इस घटना के बाद भागलपुर में गिरोहबंदी छिड़ने की संभावना बढ़ गई है। जानकारी के मुताबिक इस मामले का आरोपी कन्हैया यादव है, जो रात के 9 बजे मोहल्ले के एक व्यक्ति जो ड्राइवर का काम करता है उसको जबरन घर के पास से उठाकर अपने साथ ले गया और 500 रुपये शराब के लिए देने के लिए दबाव बनाने लगा। रुपए देने से इनकार करने पर कन्हैया और उसके साथी सावन यादव ड्राइवर के साथ मारपीट करने लगा। इसी बीच मौका पाते ही युवक किसी तरह जान बचाकर बदमाशों के चंगुल से भागकर छिप गया, पर बदमाश कुछ ही देर बाद युवक के घर पहुंच गए और उसकी पत्नी को घर से धमकाते हुए अपने साथ विश्वविद्यालय के गांधी विचार विभाग के पास स्थित झाड़ियों में ले गए और पति और उसकी हत्या करने की धमकी देते हुए हथियार के बल पर दुष्कर्म की घटना को अंजाम दे दिया। किसी तरह पीड़िता वहां से भागते हुए एक घर के पास पहुंची और रोने लगी तो घर के लोगों ने बाहर निकलकर निर्वस्त्र महिला को कपड़े दिए और उसके बाद शोर मचाते हुए पीड़िता अपने घर पहुंची और लोगों को आपबीती सुनाई। इस शर्मनाक घटना को सुनकर मोहल्ले के लोग जुट गए और हंगामा करने लगे। सूचना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुंचकर मामले की जांच की। पीड़ित महिला को पुलिस अपने साथ थाना ले आई और पीड़ित महिला के बयान पर कन्हैया यादव और सावन यादव के खिलाफ दुष्कर्म का मामला दर्ज किया गया है। महिला का मेडिकल कराया गया है। आरोपितों की गिरफ्तारी के लिए अब छापेमारी की जा रही है।
पहले
कभी भी नहीं था सर, लेकिन आज हम मेरे साथ कर लिया है।
किया लेकिन ना।
हाँ, आज कर लिया है। जान
क्या चाहती हो ये बताओ?
हम चाहते हैं उसको हम हम करेंगे, हमको मेरा बेइज्जती उड़ा दो तो हम क्या करेंगे? मेरा नाक नहीं रहा बोलने।
क्या चाहती हो? क्या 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 मांग करती हो पुलिस से, सरकार से क्या मांग करती हो?
मांग करते हैं कि उसको हम उस पर केस करें।
केस करोगी?
हाँ।
न्याय चाहिए तुमको?
हाँ।
क्या नाम हुआ?
प्रियंका देवी।
हमें छड़पी के भागी गेलियै ओकरा से। तऽ हमरो घर गेलै हमे सावन सावन ने कहै छै कि तोरो दुल्हा के मारी देतौ, नहीं तऽ जा जल्दी बचाबो हमरा। बा हमरो कनियान गेलै, ओकरे रेप करना स्टार्ट करि देलकै।
के करलकै रेप?
कन्हैया यादव।
पिता नाम?
पिता के नाम कन्हैया के पिता के नाम?
चंदर दादा।
कहाँ छै पत्नी तोरा?
हम्म?
पत्नी कहाँ?
पत्नी नहीं।
पत्नी के साथ रेप होलै?
हम्म।
लेकिन इस घटना के बाद भागलपुर में सुशासन की साख पर बट्टा लग गया है। लोग कहने लगे हैं कि जिस राज में बदमाशों से महिला सुरक्षित नहीं है, वहां अब सुशासन की बात करना बेमानी है। खुलासा के लिए भागलपुर से रवि कुमार की ये खास रिपोर्ट।